Hello students, this is Vaani and welcome to E4English. आज का हमारा लेसन है punctuation, जिसे हम punctuation marks भी कहते हैं और इसे हम हिंदी में विराम चिन्ह भी कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि punctuation क्या होता है और इसके टाइप्स क्या हैं और किस तरह से ये english grammar में यूज़ किए जाते हैं। तो ये सब कवर होगा आज की इस वीडियो में। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और अगर आपको ये लेक्चर पसंद आता है तो लाइक बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक he हमारी सपोर्ट है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन punctuation. सो punctuation को स्टार्ट करने से पहले हम देख लेते हैं, थोड़ा इसका बेसिक समझ लेते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि आपको डिफरेंट फेस एक्सप्रेशंस दिखाई दे रहे हैं। दैट मीन्स कि आप किसी को देखकर आप पता कर सकते हो कि ये नाराज़ है पर्सन या फिर गुस्से में है, वो देखकर पता कर सकते हो। तो इमोशंस को, फीलिंग्स को हम देखकर पता कर सकते हैं और बोल कर भी हम दूसरे की फीलिंग्स को समझ सकते हैं कि वो गुस्से में है, खुशी में है। तो ये सब हम बोलकर भी कर सकते हैं। तो इमोशंस को बोलकर किस तरह से हम आ, बता सकते हैं, वो है आपकी टोन, मतलब आपका लहजा। बोलते हुए आपकी टोन कैसी है वो बताती है आपकी इमोशंस। जैसे कि अगर आप किसी से गुस्से में हो तो आपकी टोन ज़्यादा हो जाती है, हाई हो जाती है। अगर आप पोलाइटली बात कर रहे हो तो आपकी टोन नीचे हो जाती है। मतलब टोन, जो लहजा है बात करने का, वो आपकी इमोशंस को बताता है, आपकी फीलिंग्स को बताता है। तो आपकी फीलिंग्स और आपकी इमोशंस हम देखकर कंफर्म कर सकते हैं पर्सन को और बोलने के ढंग से कंफर्म कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपनी फीलिंग्स को लिखते हो और कोई दूसरा उसको पढ़ रहा हो तो उसको कै-, कैसे पता लगेगा कि आप उससे किस वे में बात करना चाहते हो, कि आपकी कोई स्टेटमेंट पढ़ते हुए उस टाइम आपकी फीलिंग्स क्या थी। तो ये फीलिंग्स जो हैं, जो आप लिखकर बताते हो, तो उन फीलिंग्स को पढ़ने वाले को वैसे ही दिखाने के लिए, प्रेजेंट करने के लिए हम punctuation यूज़ करते हैं। तो punctuation क्या है? It is use to show feelings. ये आपकी फीलिंग्स को दिखाने के लिए कि जो आपने बात की है तब उस टाइम आपकी फीलिंग्स कैसे थी, किस तरह से आप मतलब ये चीज़ बोल रहे थे किसी के सामने जो आपने लिख कर बताई है, तो वो punctuation के थ्रू बताते हैं।
राइटिंग में। So without punctuation English is very difficult to comprehend. और punctuation के बिना ENGLISH जो है वो समझनी बहुत मुश्किल है। जैसे लेट्स ईट रिया, अब यहाँ पर देखिए जो Full Stop है वो भी एक punctuation Mark है, लेकिन यहाँ पर इन बिटवीन कुछ भी यूज नहीं हुआ है, ठीक है। लेट्स ईट रिया, अगर इसको हम हिंदी में पढ़ते हैं तो मतलब बनता है चलो रिया खाओ, मतलब रिया को खाने की बात हो रही है, तो चलो रिया खाओ, तो मीनिंगलेस हो गया। ऐसे ही अगर यहाँ पर हम Comma लगा देते हैं तो लेट्स ईट रिया, चलो खाते हैं रिया। अब यहाँ पर Comma लगाने से ही मीनिंग चेंज हो गया। दैट मीन्स कि punctuation जो है आपकी फीलिंग्स को तो बताता है, लेकिन साथ के साथ ये भी बताता है कि उस कॉन्वर्सेशन में जो आप कॉन्वर्सेशन राइटिंग में, अ, प्रेजेंट कर रहे हो तो उस कॉन्वर्सेशन में आप क्या एग्जैक्टली कहना चाहते हो, मतलब क्या मीनिंगफुल बात करना चाहते हो, जिससे कि पढ़ने वाले को एग्जैक्टली वही पता लगे जो आप उससे कहना चाहते हो। तो punctuation आपकी फीलिंग्स को बताने के साथ-साथ मीनिंग भी बताता है कि आपका कहने का मतलब क्या है। तो ये है punctuation. तो punctuation क्या है? Punctuation is a system of symbols that we use in writing in order to express our feelings in written English. तो punctuation क्या है? Punctuation प्रतीकों की वह प्रणाली है, मतलब वो सिंबल्स हैं जिसका उपयोग हम लिखित रूप में अपनी भावनाओं को लिखित अंग्रेजी में व्यक्त करने के लिए करते हैं। मतलब हम अंग्रेजी में लिखते तो हैं, लेकिन अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए हम अंग्रेजी में कुछ सिंबल्स यूज करते हैं जिससे कि वो मीनिंगफुल हो जाए। These symbols help to tell feelings and emotions. ये प्रतीक भावनाओं को बताने में मदद करते हैं। We use these symbols to enhance sentences and add clarity. हम इन प्रतीकों का उपयोग वाक्यों को समझने और स्पष्टता जोड़ने के लिए करते हैं कि अगर हम इन सिंबल्स को अपनी कॉन्वर्सेशन में, रिटन कॉन्वर्सेशन में यूज़ नहीं करेंगे तो उसका अर्थ ही, उसका मीनिंग ही चेंज हो जाएगा। दैट मीन्स ये हमें उस सेंटेंस की क्लैरिटी देते हैं कि आप दूसरे से क्या बात करना चाहते हो।
There are 15 punctuation marks in English. English में टोटल 15 punctuation marks हैं और वो हैं जैसे Full Stop, Period जिसे हम डॉट के थ्रू रिकॉग्नाइज करते हैं, मतलब इसका सिंबल क्या है, डॉट। Question Mark और इसका सिंबल है इस तरह से। Exclamation Mark मतलब एक स्टैंडिंग लाइन और नीचे डॉट। Comma और ये सिंबल है Comma का। Semicolon, Semicolon में Comma और ऊपर डॉट आ जाएगा। Colon, Colon का सिंबल है two dots. Quotation marks, quotation marks में क्या है, इस तरह से इन्वर्टेड कॉमास होंगे और ये इस तरह से होगा। Apostrophe सिर्फ एक सिंगल Comma ऊपर की तरफ। Ellipsis थ्री डॉट्स होंगे नीचे की साइड। Dash जो होगा वो एक स्लिपिंग लाइन है, थोड़ी लॉन्ग है। Hyphen, Hyphen भी स्लिपिंग लाइन है लेकिन Dash से थोड़ी छोटी। Parentheses में इस तरह से ये होगी इसकी सिंबल। Braces में इस तरह से सिंबल होगा और Brackets में इस तरह से होगा सिंबल। और लास्ट है slash, slash का सिंबल है ये। अब हम इन्हें देखते हैं कि किस तरह से हम इन्हें यूज करते हैं सेंटेंसेस में, रिटन सेंटेंसेस में। और यहाँ पर देखिए जो Full Stop है, Period है और Question Mark और Exclamation Mark, ये जो तीनों हैं ये यूज किए जाते हैं सेंटेंस की एंडिंग में, मतलब जब सेंटेंस खत्म हो जाता है वहां पर हम ये मार्क्स यूज करते हैं। और ये जो तीन हैं, Comma, Semicolon और Colon, ये तीनों ये यूज करते हैं पॉज इन ए सेंटेंस, मतलब सेंटेंस के बीच में हम यूज करते हैं लेकिन पॉज लेने के लिए, मतलब रुकने के लिए। सबसे पहला है हमारा Full Stop Period, जिसे हम डॉट के थ्रू याद रखते हैं, ये इसका सिंबल है और ये यूज किया जाता है ending of a sentence, sentence की एंडिंग में। अब हम इसे एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। It is used when the statement is complete. ये यूज किया जाता है, ये डॉट तब यूज किया जाता है सेंटेंस की एंडिंग में जब आपकी स्टेटमेंट कंप्लीट होती है, मतलब जिसमें पूरा मीनिंग डाल दिया गया होता है स्टेटमेंट में, वहां पर हम ये डॉट यूज करते हैं लास्ट में। For example, we went to the market. अब यहाँ पर देखिए लास्ट में डॉट पुट ऑन किया है, दैट मीन्स कि ये सेंटेंस जो है ये मीनिंगफुल है, स्टेटमेंट आपकी कंप्लीट है, किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। और इसको हम हिंदी में बोल सकते हैं हम बाजार गए, तो दैट मीन्स स्टेटमेंट कंप्लीट है, तो यहाँ पर हमने लास्ट में डॉट यूज कर दिया। अब ऐसे ही ओपन द डोर, दरवाजा खोलो, स्टेटमेंट कंप्लीट है और यहाँ पर हमने डॉट लगा दिया। ऐसे ही I am reading a book, मैं एक किताब पढ़ रहा हूँ, यहाँ पर भी जो स्टेटमेंट है वो कंप्लीट है और उसके बाद हमने डॉट लगा दिया है। तो ये तो है, ये कहाँ पे लगाया जाता है, लेकिन जब आप ये punctuation mark यूज करते हो तो आप किस तरह से सेंटेंस को पढ़ते हो। तो Full Stop में ये होता है, Full Stop में punctuation को पढ़ा जाता है, लेकिन किस तरह से? अगर आप Full Stop लगा देते हो सेंटेंस के बाद और उसके बाद एक दूसरा सेंटेंस आता है तो आपको Full Stop के बाद थोड़ा पॉज लेना है। तो पॉज लेना ही जो है punctuation को बताता है। जैसे we went to the market, तो आपने पॉज लिया थोड़ा सा। Open the door, I am reading a book, तो that means जहां पर Full Stop आ रहा है वहां पर आपको थोड़ी देर रुकना है, उसके बाद आपको दूसरा सेंटेंस बोलना है। तो ये है punctuation को पढ़ना। कौन सा punctuation? Full Stop को, जिसमें आपको पॉज लेना होता है। So take pause after full stop, तो Full Stop के बाद आपको पॉज लेना है। नेक्स्ट है कि हम Full Stop का और कहाँ यूज कर सकते हैं। Full Stop का यूज किया जाता है एब्रीविएशंस के लिए। एब्रीविएशंस क्या होती है कि अगर कोई लॉन्ग वर्ड है उसे हम शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं। शॉर्ट फॉर्म में किस तरह से लिख सकते हैं कि उस लॉन्ग वर्ड के लेटर्स, कुछ लेटर्स स्टार्टिंग के या फिर कुछ एंडिंग के यूज़ करके हम उसकी शॉर्ट फॉर्म बना सकते हैं। तो एब्रीविएशंस जो होती है लॉन्ग वर्ड्स की, या तो ये विदाउट the Full Stop लिख सकते हैं या फिर Full Stop के साथ लिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम टाइमिंग यूज़ करते हैं 10 A M, 4 P M, ठीक है। ऐसे ही फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के लिए हम यूज़ करते हैं एब्रीविएशन ई डॉट जी डॉट। ऐसे ही एटसेट्रा सॉन के लिए हम यूज़ करते हैं ई टी सी डॉट। और in other words that is, मतलब अर्थात किसी का मीनिंग आपको अगर समझाना हो English में तो वहाँ पर हम ये वर्ड्स लिखने की बजाय हम यूज़ करते हैं I dot E dot. तो ए एम को हम कैपिटल लेटर्स और स्मॉल लेटर्स दोनों में लिख सकते हैं और विद और विदाउट the Full Stop लिख सकते हैं। जैसे अगर हम स्मॉल लेटर्स में लिखते हैं तो Full Stop के साथ या Full Stop के बिना भी लिख सकते हैं। कैपिटल लेटर्स में लिखते हैं तो Full Stop के साथ और Full Stop के बिना भी लिख सकते हैं। ऐसे ही पी एम है आफ्टर मिड डे, मतलब दोपहर के बाद, तो वहाँ पर भी हम स्मॉल लेटर्स में विद और without the full stop, capital letters में भी विद और विदाउट the Full Stop लिख सकते हैं। तो दोनों ही सही हैं। फॉर एग्जाम्पल जो है उसका मतलब होता है उदाहरण के लिए, तो यहाँ पर आपको Full Stop लगाना ही पड़ेगा। ETC जो है इसका मतलब है आदि, so on. In other words और that is को शो करने के लिए, अर्थात को शो करने के लिए हम यूज करते हैं I dot E dot. ऐसे ही हम पर्सनल टाइटल्स के लिए, जैसे किसी का नाम लिखते हैं, किसी मेल पर्सन का नाम लिखते हैं, किसी फीमेल पर्सन का नाम लिखते हैं, तो उनके आगे हम मिस्टर, मिसेस, मिस लगाते हैं। तो ये सब पर्सनल टाइटल्स होते हैं। जैसे मिस्टर का एम, जो मिस्टर है वर्ड, उसका एम सबसे पहला लेटर है और आर जो है वो लास्ट लेटर है, तो दोनों ही लेटर लिए और लास्ट में हम Full Stop लगा देते हैं। मिस्टर। डॉक्टर के लिए भी हमने डी और आर लिया, डॉक्टर। ऐसे ही Mrs M R S dot Mrs, और मिस जो है वो है मिस्ट्रेस, मतलब जो अनमेरिड फीमेल होती है उसके लिए हम मिस्ट्रेस यूज़ करते हैं, जो मैरिड फीमेल होती है उसके लिए हम मिसेस यूज़ करते हैं। और इसको हम विदाउट द Full Stop भी यूज़ कर सकते हैं, एम आर, डी आर और एम आर एस, मतलब दोनों ही तरह से लिख सकते हैं। ऐसे ही एजुकेशनल जो एब्रीवेशंस होती हैं, फॉर एग्जांपल बी ए, इसको बोलते हैं बैचलर ऑफ आर्ट्स, तो ये हमेशा कैप्स में लिखी जाती हैं, कैपिटल लेटर्स में लिखी जाती हैं। कभी भी एजुकेशनल एब्रीवेशंस जो हैं वो स्मॉल लेटर्स में नहीं लिखी जाती, और इनको हम विद और विदाउट द Full Stop लिख सकते हैं, दोनों ही सही हैं। एम ए है मास्टर ऑफ आर्ट्स, तो विद और without the Full Stop. M B A master of business administration, तो ये है विद और विदाउट Full Stop. नेक्स्ट है consist only of first part of a word, जो वर्ड का फर्स्ट पार्ट कंसिस्ट करती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप मंडे लिखते हो, डेज ऑफ वीक है, तो मंडे के सिर्फ थ्री लेटर्स हम यूज करेंगे, लास्ट में डॉट लगा देंगे, तो ये अंडरस्टूड है कि इसका मतलब है मंडे। नेक्स्ट है जैन, दैट मीन्स जनवरी, तो यहाँ पर भी फर्स्ट थ्री लेटर्स, उसके बाद डॉट। नेक्स्ट है आवर, तो यहाँ पर एच आर डॉट लगाएंगे। सेकंड में एस ई सी डॉट और मिनट में M I N dot minute. तो ये थी एब्रीवेशंस। नेक्स्ट हमारा punctuation Mark है Question Mark, जो कि सेंटेंस की एंडिंग में लगता है और इसका सिंबल ये है।
तो Question Mark जो होता है it indicates a direct question used for interrogative statement. मतलब उस स्टेटमेंट के लिए यूज किया जाता है जहाँ पर अगर आप किसी से कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो रिटर्न में, वहाँ पर हम Question Mark लगा देंगे। और Question Mark को किस तरह से पढ़ा जाता है punctuation marks में, वो भी देखते हैं। अब जैसे when did you go to the market, अब यहाँ पर अगर Question Mark लग जाता है तो इसको टोन जो है पढ़ने की वो डिफरेंट हो जाएगी, जैसे कि आप दूसरे से क्वेश्चन पूछ रहे हो। इसी को ही हम punctuation marks बोलते हैं। punctuation जो है उसमें पढ़ने का जो आपका लहजा है, उस सेंटेंस को पढ़ने का लहजा जो है रिटर्न में, वो punctuation के थ्रू पता लगता है। अगर यहाँ पे Question Mark आ जाता है तो आप इसे इस तरह से पढ़ोगे, when did you go to the market, जिससे कि पता लग रहा है पढ़ने से कि आप उससे क्वेश्चन पूछ रहे हो। आप बाजार कब गए? Why don't you open the door, आप दरवाजा क्यों नहीं खोलते? Where can I read a book, मैं एक पुस्तक कहाँ पढ़ सकता हूँ? तो यहाँ पर देखिए जो आपका टोन है वो Question Mark देखते ही चेंज हो गई। दैट मीन्स आप क्वेश्चन पूछ रहे हो। नेक्स्ट है Exclamation Mark. Exclamation Mark का सिंबल क्या है? स्टैंडिंग लाइन और उसके नीचे डॉट। और ये कहाँ यूज किया जाता है? सेंटेंस की एंडिंग में। अब हम देखते हैं कि Exclamation Mark कब यूज किया जाता है। ये यूज किया जाता है सडन इमोशन, सरप्राइज या एंगर को दिखाने के लिए। जो एकदम से आप किसी चीज़ को देखकर हैरान हो जाते हो और आपके मुंह से एकदम से वर्ड निकलता है, उसको दिखाने के लिए हम Exclamation Mark यूज़ करते हैं। लेकिन अगर किसी भी रिटन स्टेटमेंट में Exclamation Mark आता है तो उसको किस तरह से पढ़ा जाता है वो अब आपने देखना है कि आपकी सडन इमोशन दिखाई दे। फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ पर आप किसी चीज़ को देखकर एकदम से सरप्राइज हो गए और आपको बहुत अच्छा लगता है तो आप बोलते हो वाओ। लेकिन एक्साइटमेंट दिखाने के लिए, मतलब सडन इमोशन दिखाने के लिए आप बोलोगे वाओ। तो ये है Exclamation Mark को पढ़ने का ढंग। तो वाओ, वाह। ऐसे ही व्हाट ए ब्यूटीफुल हाउस, ये भी आपकी सडन इमोशन है, कितना सुंदर घर है, एकदम से अचानक आपके सामने कोई सरप्राइज आ जाना। नेक्स्ट है हाउ फास्ट यू रन, आप कितनी तेजी से भागे। अब यहाँ पर देखिए जो Exclamation Mark है वो आपकी सडन इमोशन, एकदम से जो आपको पता भी नहीं है कोई चीज़ हो रही है कि या ऐसा वो कर सकता है और उसके लिए आपके मुंह से कुछ वर्ड्स निकलते हैं कि आप सरप्राइज्ड हो जाओ, तो ये है Exclamation Mark और इस तरह से इसे पढ़ा जाता है। नेक्स्ट है Comma.
Comma use किया जाता है किसी भी सेंटेंस में पॉज लेने के लिए और ये सेंटेंस के इन बिटवीन यूज किया जाता है। तो Comma का यूज हम कहाँ करते हैं? It indicates a brief pause. ये इंडिकेट्स करता है पॉज को। ब्रीफ पॉज क्या होता है? वर्णन करना, मतलब एक सेंटेंस में बीच में थोड़ा थोड़ा पॉज लेते रहना, उसे हम बोलेंगे ब्रीफ पॉज। लेकिन पॉज हम Full Stop में भी ले रहे थे, लेकिन जो Full Stop का पॉज है वो Comma के पॉज से थोड़ा ज़्यादा लंबा था, मतलब वहाँ पे थोड़ी ज़्यादा देर का पॉज लिया जाता है, लेकिन यहाँ पर Comma में हम जो पॉज लेंगे वो Full Stop से कम समय का होगा। For example, it is used to separate items and verb phrases in a sentence. ये सेंटेंस में आइटम्स को सेपरेट करने के लिए, मतलब अगर दो से ज़्यादा आइटम्स दी गई हो रिटर्न में, उनको सेपरेट करने के लिए हम Comma यूज़ करते हैं। या फिर वर्ब फ्रेजेस को, मतलब एक ही व्यक्ति अगर एक ही सेंटेंस में अलग-अलग कार्य कर रहा हो, मतलब एक सब्जेक्ट को सिर्फ एक बार लिखना है, उसके बाद अलग-अलग उसके कार्य एक ही सेंटेंस में लिख देने हैं, उसको हम वर्ब फ्रेजेस बोलेंगे। तो वर्ब फ्रेजेस को अलग करने के लिए भी हम Comma यूज करते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। He bought milk, biscuits, cake and bread. अब यहाँ पर फोर आइटम्स हैं। लास्ट के जो फोर्थ आइटम है उससे पहले हम एंड लगा देंगे और उससे भी पहले हम Comma यूज़ करेंगे। तो एंड लगाने का मतलब ये नहीं है कि आप उससे पहले Comma यूज़ नहीं करोगे, वहाँ पर आप Comma यूज़ करोगे अगर दो से ज़्यादा आइटम्स हैं उस केस में। लास्ट आइटम से पहले आप एंड लगाओगे और उससे पहले Comma लगाओगे। तो इसका मतलब है उसने दूध, बिस्किट, केक और ब्रेड खरीदी। तो यहाँ पर आप पॉज किस तरह से लोगे, बिल्कुल शॉर्ट लोगे। He bought milk, biscuits, cake and bread, उसके बाद लास्ट में Full Stop. अगर टू आइटम्स हैं तो वहां पर आप एंड लगाओगे। He bought milk and biscuits, उसने दूध और बिस्किट खरीदे। यहाँ पर हम Comma नहीं लगाएंगे क्योंकि आइटम सिर्फ दो हैं। अब है वर्ब फ्रेजेस, मतलब एक ही पर्सन डिफरेंट डिफरेंट कार्य कर रहा है। He went to the market, purchased some books and reached home on time. तो लास्ट की जो उसकी वर्ब फ्रेज है वहां पर हमने एंड लगाया है और उससे पहले Comma लगाया है क्योंकि वन टू थ्री दो से ज़्यादा वर्ब फ्रेजेस हैं, इसीलिए। वह बाजार गया, कुछ किताबें खरीदी और समय पर घर पहुंच गया। तो हाँ, तो यहाँ पर हम किस तरह से पढ़ेंगे? He went to the market, purchased some books and reached home on time.
Uses with words that introduce a sentence. तो वर्ड्स के साथ यूज किया जाता है जो सेंटेंस को इंट्रोड्यूस करते हैं। For example, yes you can go there. अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है कि क्या आप वहां जा सकते हो, तो उसका पूरी स्टेटमेंट का रिप्लाई आप दोगे यस, उसके बाद comma you can go there, तुम वहां जा सकते हो, हाँ आप वहां जा सकते हैं। नेक्स्ट है कि आपने कोई स्टेटमेंट पूछी और उस पूरी स्टेटमेंट का रिप्लाई होगा नो, और उसको आप और ब्रीफली एक्सप्लेन कर सकते हो, I can not get that, नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो यहाँ पर देखिए नो के बाद आपने पॉज लिया, I can not get that. Next है Comma ब्रीफ पॉज में यूज किया जाता है टू सेपरेट एडवर्ब्स। तो एडवर्ब्स क्या होती है? Not a part of a sentence. For example finally, ये एक एडवर्ब है, फाइनली ही रीच्ड होम। यहाँ पर एडवर्ब जो फाइनली है, यहाँ पर हम Comma लगाएंगे कि लास्ट में फाइनली अंत में वह घर पहुंचा, अंत में वह घर पहुंचा। तो अंत में क्या है? एक एडवर्ब है। Unfortunately he met with an accident, दुर्भाग्य से वह एक दुर्घटना के साथ मिला। Hopefully comma he will pass his exam, उम्मीद है वह इस परीक्षा को पास कर लेगा। तो देखिए यहाँ दुर्भाग्य से, उम्मीद है, ये सब क्या है? ये एडवर्ब्स हैं। तो अगर आप एडवर्ब्स लगाते हो तो उसके बाद आप Comma यूज करोगे, और Comma को किस तरह से पढ़ा जाता है? एक ब्रीफ पॉज की तरह। Finally he reached home, unfortunately he met with an accident, hopefully he will pass his exam. Next है use to separate linking words. Linking words कौन से होते हैं? जैसे, आ, जो टू सेंटेंसेस हैं उन दोनों को ज्वाइन करने के लिए जो वर्ड्स यूज किए जाते हैं। For example, she wanted to see this place, however she could not go there. वह इस जगह को देखना चाहती थी, हालांकि वो वहां नहीं जा सकी। तो यहाँ पर हालांकि मतलब ये एक लिंकिंग वर्ड है जो दोनों सेंटेंसेस को आपस में जोड़ रहा है। तो जैसे he wanted to see this place, ये एक सेंटेंस जो है ये कंप्लीट स्टेटमेंट को बता रहा है, इसीलिए यहाँ पे Full Stop लगाया है। उसके बाद एक ऐसा लिंकिंग वर्ड जो दूसरी स्टेटमेंट को भी इससे जोड़ रहा है, she could not go there, कहाँ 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 जाना चाहती थी? This place. तो मतलब ये स्टेटमेंट जो है वो इससे लिंक्ड है, तो इसको लिंक करने के लिए हमने वर्ड यूज किया है हाउएवर। तो हाउएवर अगर आप लिखते हो तो एच कैप्स में लिखोगे Full Stop के बाद, उसके बाद Comma लगाओगे।
और ऐसे ही नेक्स्ट है, she is a brilliant student, therefore she has passed this competition. Therefore वह एक ब्रिलियंट स्टूडेंट है, वह एक मेधावी छात्रा है, इसलिए उसने यह प्रतियोगिता पास की है। तो यहाँ पर देयरफॉर क्या है, एक लिंकिंग वर्ड है जो दोनों स्टेटमेंट्स को आपस में जोड़ रहा है। पहली स्टेटमेंट अगर हम ऐसे ही लिखेंगे तो ये एक, अ, फुल स्टेटमेंट है, मीनिंगफुल स्टेटमेंट है, लेकिन दूसरी स्टेटमेंट जो है वो पहली स्टेटमेंट पे डिपेंडेंट है, ये इस पे डिपेंडेंट है। तो इसको इससे जोड़ने के लिए हमने वर्ड यूज किया है देयरफॉर, इसलिए कि वह एक मेधावी छात्रा है, इसलिए उसने यह प्रतियोगिता पास की है। अब जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक स्टेटमेंट है, वह इस जगह को देखना चाहती थी, हालाँकि वह वहाँ नहीं जा सकी। तो यहाँ पर जैसे कि हमने स्टेटमेंट में ये जो है स्टेटमेंट ये डिपेंडेंट है पहली स्टेटमेंट के ऊपर। तो she wanted to see this place, however she could not go there. अगर आप यहाँ पर शी सबसे पहले लिखते हो, she wanted to see this place, full stop, she, उसके बाद आप Comma फिर से लगाओगे, हाउएवर फिर Comma लगाओगे, कुड नॉट गो देयर, मतलब हाउएवर को आप नेक्स्ट स्टेटमेंट में जो सेकंड स्टेटमेंट है उसके बीच में भी सब्जेक्ट के बाद लिख सकते हो। उस केस में आपको इस, इसके हाउएवर के दोनों साइड आपको Comma लगाना होगा, तो दोनों तरह से आप लिख सकते हो। ऐसे ही हाउएवर को हम एंड में भी लिख सकते हैं, she wanted to see this place, she could not go there, फिर Comma लगाओगे, फिर हाउएवर लगाओगे, उसके बाद आप Full Stop लगाओगे। तो यहाँ पर मेरा कहने का मतलब ये है कि जो आप लिंकिंग वर्ड यूज़ कर रहे हो उसको आप सेकंड सेंटेंस के स्टार्टिंग में लगा सकते हो, या फिर सेकंड सेंटेंस के सब्जेक्ट के बाद में लगा सकते हो, या तो सेकंड सेंटेंस में लास्ट में लगा सकते हो, लेकिन वहाँ पर Comma किस तरह से यूज़ करना है ये आपको ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट है कि हम Comma का यूज़ कहाँ करते हैं, तो ये थोड़ा ध्यान से समझना। Comma का यूज़ करते हैं हम क्लॉजेस के साथ। क्लॉजेस क्या होते हैं कि वो स्टेटमेंट जिसमें सब्जेक्ट और वर्ब होती है, मतलब कर्ता और क्रिया, ये दोनों होती है, वो स्टेटमेंट क्या बनाती है, क्लॉजेस। तो क्लॉजेस जो होते हैं टू टाइप्स के होते हैं। एक इंडिपेंडेंट होता है, मतलब जिसमें कंप्लीट आइडिया हो, और एक डिपेंडेंट होता है, मतलब जो मीनिंगफुल ना हो, जो किसी दूसरे स्टेटमेंट पे डिपेंड हो अपने मीनिंग को ट्रांसफर करने के लिए, उसे बोलते हैं डिपेंडेंट। अब इंडिपेंडेंट क्लॉज जो होगा वो एक कंप्लीट आइडिया देता है, और इंडिपेंडेंट क्लॉज जो होता है वो इनकम्प्लीट आइडिया देता है।
अब डिपेंडेंट क्लॉज जो है अपने आइडिया को कंप्लीट करने के लिए ये ज्वाइन करता है इंडिपेंडेंट क्लॉज के साथ और एक कंप्लीट आइडिया ट्रांसफर करता है। अब फॉर एग्जांपल, जैसे कि अगर आप टू इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को आपस में ज्वाइन करते हो, दो आपको इंडिपेंडेंट क्लॉजेस दिए गए हैं, दोनों को आपने ज्वाइन करना है, तो इन दोनों को ज्वाइन करने के लिए आप यूज करोगे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। तो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन क्या होता है? ये होता है बट, फॉर, और, येट, सो एंड नॉर। ये कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होता है जो दो कंप्लीट आइडियाज को आपस में ज्वाइन करता है। लेकिन अगर आप कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन कोई भी एक यूज करते हो तो उसका रूल ये है कि सबसे पहला इंडिपेंडेंट क्लॉज के बाद आप Comma लगाओगे, उसके बाद आप कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन लगाओगे कोई भी, फिर उसके बाद आप इंडिपेंडेंट क्लॉज लगाओगे। तो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन लगाने से पहले आप Comma यूज करोगे। अब हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैंने उसका इंतज़ार किया लेकिन वह कभी नहीं आया। अब ये दोनों स्टेटमेंट्स जो हैं, मैंने उसका इंतज़ार किया लेकिन वह कभी नहीं आया, दोनों इंडिपेंडेंट हैं, दोनों को ज्वाइन के लिए बट यूज़ किया गया है। लेकिन तो बट अगर आप लगाते हो तो इसका रूल क्या है कि पहला जो इंडिपेंडेंट क्लॉज है उसके बाद आप Comma लगाओगे, तो यहाँ पर Comma लगना था, तो ये हो जाएगा I waited for him but he never came. अब यहाँ पर देखिए मैंने Comma के बाद थोड़ा पॉज लिया, ब्रीफ पॉज लिया, उसके बाद मैंने फुल स्टेटमेंट को पढ़ा। नेक्स्ट है, उसने उसे चाय की पेशकश की और उसने इसे स्वीकार कर लिया। He offered him a tea and he accepted it. अब यहाँ पर देखिए दोनों ही he accepted it, he offered him a tea, ठीक है, दोनों स्टेटमेंट्स हैं, इंडिपेंडेंट क्लॉजेस हैं। अब यहाँ पर एंड से पहले Comma लगेगा। He offered him a tea and he accepted it. तो इस तरह से इसे पढ़ा जाएगा। नेक्स्ट है, अगर आप वन डिपेंडेंट और वन इंडिपेंडेंट क्लॉज को ज्वाइन करते हो तो उस टाइम में हम क्या करेंगे कि जो डिपेंडेंट क्लॉज है उसके बाद आप Comma लगाओगे, फिर आप इंडिपेंडेंट क्लॉज का यूज करोगे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे जो डिपेंडेंट होगा वो हमेशा इफ से स्टार्ट होता है। जैसे if you work hard comma you might pass your examination. यदि आप कड़ी मेहनत करते हैं तो आप अपनी परीक्षा पास कर सकते हैं। अब इफ से स्टार्ट हुआ और अनलेस से स्टार्ट होगा, unless you finish your work you can not go anywhere. जब तक, अनलेस मतलब जब तक, जब तक आप अपना काम पूरा नहीं करते आप कहीं नहीं जा सकते।
अब ऐसे ही इंडिपेंडेंट क्लॉज अगर सबसे पहले आता है और डिपेंडेंट क्लॉज बाद में आता है, उस केस में I was very sad when I heard this news, यह समाचार सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ। तो यहाँ पर हम Comma यूज नहीं करेंगे। अगर हम Comma यूज करेंगे वो यूज करेंगे डिपेंडेंट क्लॉज के बाद। अगर डिपेंडेंट क्लॉज सबसे पहले आता है तो डिपेंडेंट क्लॉज या तो फिर इफ से स्टार्ट होता है हमेशा, या फिर अनलेस, या फिर कोई और वर्ड आ जाता है, जब तक आप ये नहीं करते, यदि आप ऐसा करते हो तो, मतलब ये डिपेंडेंट क्लॉजेस होते हैं। जो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस होते हैं वो अगर पहले आते हैं और डिपेंडेंट बाद में आता है, उस केस में आप Comma नहीं लगाओगे। I was very sad when I heard this news, तो यहाँ पर कोई भी ब्रीफ पॉज नहीं लिया जाएगा, सो नो Comma. नेक्स्ट है essential and non essential relative clauses. तो एसेंशियल और नॉन एसेंशियल रिलेटिव क्लॉजेस क्या होते हैं? वो क्लॉजेस जिनकी हमें ज़रूरत होती है किसी स्टेटमेंट में और वो क्लॉजेस जिनकी हमें ज़रूरत नहीं होती। For example, that man is a doctor who met us yesterday. वह आदमी एक डॉक्टर है जो कल हमसे मिला था। अब वह आदमी किसे बोला गया है, इस स्टेटमेंट के थ्रू हमें पता लग रहा है जो कल हमें मिला था। तो ये एक एसेंशियल रिलेटिव क्लॉज है, तो इस केस में हम Comma यूज नहीं करेंगे। सो यहाँ पर हम इसको किस तरह से पढ़ेंगे, देखिए, that man is a doctor who met us yesterday. तो यहाँ पर मैंने कहीं भी पॉज नहीं लिया है। नेक्स्ट है, he celebrated his birthday which was his eighteenth birthday. उन्होंने अपना जन्मदिन मनाया जो उनका अठारहवां जन्मदिन था। तो इस केस में देखिए ये चीज़ मेंशन करने की हमें ज़रूरत नहीं थी, तो ये एक नॉन एसेंशियल रिलेटिव क्लॉज है, तो इसके बिना भी ही सेलिब्रेटेड हिज बर्थडे, इसकी स्टेटमेंट जो है ही सेलिब्रेटेड हिज बर्थडे, ये मीनिंगफुल है, कंप्लीट आइडिया है, तो इसको इस स्टेटमेंट की ज़रूरत नहीं थी which was his eighteen birthday, तो इसके बिना भी पहली स्टेटमेंट कंप्लीट थी। लेकिन अगर ये स्टेटमेंट यूज हो रही है तो उस केस में हम यहाँ पर Comma लगाएंगे। नेक्स्ट है my friend whom you met at, at my home has got a job. तो इस केस में देखिए यहाँ पर ये जो इन बिटवीन यूज हो रखा है क्लॉज, ये एक नॉन एसेंशियल रिलेटिव क्लॉज है क्योंकि इसकी हमें ज़रूरत नहीं थी, तो इसके बिना भी ये स्टेटमेंट कंप्लीट थी, my friend has got a job. लेकिन हमने बीच में ये लाइन लगा दी whom you met at my home, तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं थी, मतलब हम लिख, अगर लिख भी रहे हैं तब भी कोई, आ, मतलब मीनिंग चेंज नहीं हुआ है। तो उस केस में अगर हम इसे लिखते हैं तो यहाँ पर दोनों साइड Comma यूज होगा। मेरे मित्र जिनसे आप मेरे घर पर मिले थे उन्हें नौकरी मिली है।
My friend whom you met at my home has got a job. तो यहाँ पर दोनों साइड Comma यूज होगा। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। अगर लास्ट में आता है नॉन एसेंशियल रिलेटिव क्लॉज, उस केस में उससे पहले आप Comma यूज़ करोगे। अगर इन बिटवीन आता है तो इसके दोनों साइड आप Comma यूज़ करोगे। Use commas with dates, addresses and numbers. तो डेट्स के साथ भी यूज़ करते हैं, जैसे he was born on December tenth, उसके बाद Comma 2008। अगर किसी का एड्रेस बताते हैं, please send this letter at 708 Spring Street comma Pitampura comma New Delhi, ठीक है। ऐसे ही अगर नंबर्स बताते हैं जैसे 7000, तो उस केस में 7 के बाद आप 0 लगा दोगे तो ये 1000 शो करने के लिए 7000, ठीक है। और ये 1 लाख, तो यहाँ पर Comma और फिर comma. There is one more use of comma जो कि हम Quotation Marks पढ़ने के बाद देखेंगे कि इसका एक दूसरा यूज क्या है। अब है Semicolon. Semicolon में हम Comma, Comma के ऊपर डॉट यूज करते हैं। तो Semicolon का यूज किया जाता है to connect two independent clauses. दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ने के लिए हम Semicolon का यूज करते हैं। जैसे Riya is a teacher, her brother is a doctor. अब यहाँ पर देखिए दोनों ही इंडिपेंडेंट क्लॉजेस हैं। रिया एक टीचर है, उसका भाई एक डॉक्टर है, तो दोनों को आपस में ज्वाइन करने के लिए हम Semicolon का यूज करेंगे, Comma के ऊपर डॉट। तो इसे हम पढ़ेंगे इस तरह से, Riya is a teacher, her brother is a doctor. I thought it was good, she thought it was not good. तो यहाँ पर मैंने सोचा कि ये अच्छा था, उसने सोचा कि अच्छा नहीं था। तो इस केस में भी हम Semicolon का यूज करेंगे। तो यहाँ पर भी हल्का सा पॉज लिया जाता है, जैसे I thought it was good, she thought it was not good. तो यहाँ पर भी थोड़ा सा स्लाइटली पॉज लेंगे। I have to eat cake, ice cream and candies, but I don't like chocolates. मुझे केक, आइसक्रीम और कैंडीज खाना बहुत पसंद है, लेकिन मुझे चॉकलेट पसंद नहीं है। तो इस केस में देखिए, I love to eat cake, ice cream and candies. फिर उसके बाद आपने यहाँ पे Semicolon यूज़ किया क्योंकि दूसरा इंडिपेंडेंट क्लॉज है, बट यहाँ पे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन भी यूज़ हुआ है, लेकिन आई डोंट लाइक चॉकलेट्स, मुझे चॉकलेट पसंद नहीं है, ये एक इंडिपेंडेंट क्लॉज है, इसलिए यहाँ पर Semicolon का यूज़ हुआ है। नेक्स्ट है, अब जैसे कि हम पहले पढ़ चुके थे Comma का यूज़ कहाँ यूज़ किया जाता है, जैसे she wanted to see this place, अब ये लिंकिंग, uh, वर्ड है, However she could not go there. अब इस केस में हमने हाउएवर का एच कैप्स में लिखा है क्योंकि यहाँ पे Full Stop है। अगर आप Semicolon का यूज़ करते हो तो एच जो हो जाएगा वो स्मॉल हो जाएगा और बाकी सेम एज सच रहेगा। ऐसे ही she is a brilliant student, full stop, तो Full Stop के बाद अगर आप Semicolon लगाते हो तो देयर का टी स्मॉल में हो जाएगा। तो अगर आप Semicolon का भी यूज़ करते हो तो वो भी सही है। तो उस केस में आपने सिर्फ लिंकिंग जो वर्ड है उसका फर्स्ट लेटर जो है वो आप स्मॉल में लिखोगे। अब है Colon, जो टू डॉट्स होते हैं, तो इसका यूज़ कहाँ किया जाता है? It is used after an independent clause to introduce series and information. तो ये इंडिपेंडेंट क्लॉज के बाद यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आई हैव मैनी आइटम्स, कौन कौन सी आइटम्स हैं? Books, pens, pencils and erasers etcetera. तो यहाँ पर आइटम्स बताया जा रहा है, उसके बाद आइटम्स के बारे में मेंशन किया जा रहा है। मतलब ये एक सीरीज को इंट्रोड्यूस कर रहा है। मतलब आप एक पूरी आइटम्स की लिस्ट बता रहे हो तो उससे पहले आप लिख रहे हो कि I have many items, introduce कर रहे हो, तो उसके बाद आप Colon यूज करोगे। तो यहाँ पर आप Colon लगाओगे। नेक्स्ट है in your exam you must follow the following instructions. अब फॉलोइंग इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है, ये भी एक सीरीज में है, तो यहाँ पर भी आप Colon का यूज करोगे। Use blue pen only, read the passage carefully and attempt all the questions. तो यहाँ पर आप इंस्ट्रक्शंस के बाद Colon यूज करोगे। नेक्स्ट है he says don't pluck the flowers. अब यहाँ पर देखिए ये Quotation Marks हैं कि स्टेटमेंट सेम, Quotation Mark जो होता है ये भी एक सिंबल है जो कि यूज़ किया जाता है जब आप सेम वही स्टेटमेंट बोल रहे होते हो कि जो आपको पर्सन ने बोली थी। तो उस केस में उसने कहा, यहाँ पर हम Colon का यूज़ करेंगे। He says colon then don't pluck the flowers. Let me make this clear, if you fail to make a collage in a given time, I am taking away all your photos. अब यहाँ पर क्लियर के बाद let me make this clear, अब क्लियर करने के बाद आपने पूरा सीरीज बताया है कि अगर आपने ऐसे नहीं किया तो मैं ऐसा कर लूँगा। तो इस स्टेटमेंट में क्या है, आप Colon यूज करोगे। नेक्स्ट है Quotation Marks. तो Quotation Marks का यूज कहाँ किया जाता है? तो Quotation Mark का यूज किया जाता है एक डायरेक्ट कोटेशन के लिए, वर्ड फॉर वर्ड, मतलब वो स्टेटमेंट जो कि पर्सन ने सेम आपके साथ बोली होती है और आप उसको थर्ड पर्सन को बता रहे हो सेम उसी तरीके से जिस तरह से उसने आपको बोला होता है। फॉर फॉर एग्जाम्पल He said I don't care. अब यहाँ पर देखिए I don't care, अब उसने जैसे बोला आपने वैसे ही थर्ड पर्सन को बताया, सेम एग्जैक्टली वही वर्ड्स। इसे हम Quotation Marks में लिखते हैं। इस तरह से हम कॉमास यूज करते हैं, एक इन्वर्टेड कॉमास, फिर इस तरह से कॉमास, क्लोजिंग कॉमास। तो इन दोनों कॉमास में हम स्टेटमेंट को लिखते हैं कि उसकी स्टेटमेंट उसने इस ढंग से बोला था। तो यहाँ पर ही सेड के बाद आप Comma लगाओगे, देन Quotation Marks लगाकर आप उसकी स्टेटमेंट लिखोगे। Wasn't it Michael who wrote it was the best time, it was the worst time. अब ये माइकल के वर्ड्स थे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसके वर्ड्स को हमने इन्वर्टेड मतलब कॉमास में हमने लिखा है, टू साइड्स कॉमास लगाए हैं, उसकी सेम स्टेटमेंट को लिखा है, और यहाँ पर हु रोट के बाद हमने उससे पहले Comma लगाया है। इस चीज़ में आपने ये याद रखना है कि अगर आप Quotation Marks का यूज़ करते हो और उससे पहले लिखते हो हु रोट या ही सैड, ही सेज, उसके बाद आप Comma लगाओगे, फिर आप इन्वर्टेड कॉमास यूज़ करोगे Quotation Marks को दिखाने के लिए। एक चीज़ और इसमें याद रखना है कि यहाँ पर देखिए आपने Full Stop जो है वो कॉमास के अंदर, Quotation Marks के अंदर यूज़ किया है, और यहाँ पे ये एक स्टेटमेंट थी और यहाँ पर आपने Question Mark यूज़ किया है। तो Question Mark जो है वो कॉमास के बाहर है, तो ये बाहर क्यों है? तो दोनों में ये डिफरेंस है कि ये स्टेटमेंट जो है ये सेम वही स्टेटमेंट है जो उसने बोली थी, तो इसका लिंक इस स्टेटमेंट से नहीं है, I don't care. लेकिन Question Mark का मतलब ये है जो बाहर है कि ये स्टेटमेंट जो है इसका लिंक पहले स्टेटमेंट से है। Wasn't it Michael who wrote, क्या ये माइकल नहीं था जिसने ये लिखा? फिर उसके बाद Question Mark, मतलब ये पूरी स्टेटमेंट को आपने Question Mark किया है। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट है ये दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट है। She said my favourite subject is English. अब यहाँ पर देखिए English को स्मॉल जो सिंगल सिंगल Quotation Marks है यहाँ पे यूज़ कर रखा है, क्योंकि अगर आप डबल Quotation Marks में कुछ एक और Quotation Mark यूज़ कर रहे हो उस केस में आप सिंगल Quotation Mark यूज़ करोगे। उससे पहले आपको याद है कि Quotation Mark को स्टार्ट करने से पहले आप Comma लगाओगे। और यहाँ पर स्टेटमेंट यहाँ कंप्लीट है, किसी पे डिपेंड नहीं है, इसलिए जो Full Stop है वो Quotation Marks के अंदर है।
So there is one more use of comma and colon. अब जैसे कि हम पहले पीछे पढ़ चुके हैं कि Comma और Colon का एक और यूज़ है, लेकिन वो हम करेंगे Quotation Marks के बाद। तो वो क्या है, जैसे he said I don't care. अब Quotation Marks का मतलब आपको समझ आ गया है कि एग्जैक्टली वही वर्ड्स बोलने जो कि आपको किसी ने बोले थे। अब यहाँ पर उसने कहा, तो Quotation Marks के पहले हम कहा के बाद Comma यूज़ करेंगे। Comma की जगह आप Colon भी यूज़ कर सकते हो, दोनों ही सही हैं, लेकिन ज़्यादातर हम Comma यूज़ करते हैं। तो ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट है Apostrophe, जो कि एक सिंगल Comma होता है। तो Apostrophe का यूज़ किया जाता है for possession and contraction. Possession मतलब किसी चीज़ का अपना होना। फॉर एग्जाम्पल रियाज बुक, रिया की बुक, अगर सिंगुलर है तो वहाँ पर हम Apostrophe एस लगाएंगे। अगर प्लूरल है, एक से ज़्यादा है नाउन, उस केस में आप सिर्फ Apostrophe लगाओगे। गर्ल्स ड्रेसेस, और यहाँ पे सिंगुलर नाउन है तो यहाँ पे Apostrophe एस, गैरीज पेन। तो ये है पोजेशन, पोजेसिव नाउन्स। अब नेक्स्ट है कि Apostrophe का यूज़ और कहाँ कर सकते हैं, जैसे that pen is hers, his mobile is more cheaper than ours, this table is yours. अब हर्स, आर्स, योर्स, ये सब क्या है, पोजेशन बताते हैं, लेकिन ये पोजेसिव प्रोनाउंस हैं। और पोजेशन केस में क्या होता है, ये स्टेटमेंट के लास्ट में यूज़ किए जाते हैं और इनके साथ कोई भी सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं होता, इसीलिए ये पोजेसिव प्रोनाउंस हैं। तो hers, yours, ours, its, theirs, ये सब पोसेसिव प्रोनाउंस हैं। लेकिन that is her pen, तो इस केस में हर क्या है, ये एक पोजेसिव एडजेक्टिव है जिसके साथ हमने पेन यूज़ किया है, तो ये पोजेसिव प्रोनाउन नहीं है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। फॉलोड बाय समथिंग। तो पोजेसिव एडजेक्टिव क्या होता है, जो किसी ऑब्जेक्ट के साथ फॉलो होता है। नेक्स्ट है कि हम Apostrophe का यूज़ कहाँ करते हैं। तो जैसे आई एम अ डॉक्टर, और यहाँ पर I am को शो करने के लिए हम Apostrophe एम शॉर्ट फॉर्म मतलब कॉन्ट्रैक्शन, पोजेशन के लिए हमें पता लग गया है। अब कॉन्ट्रैक्शन क्या हो गया कि इसको कॉन्ट्रैक्शन में लिखना, मतलब short form am apostrophe M. ऐसे she is doing her homework, तो she is को she apostrophe S she is, तो ये कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म हो गई। They are not playing football, तो यहाँ पर दे फिर apostrophe are, they are not playing football, या फिर हम इसको लिख सकते हैं दे आरंट प्लेइंग फुटबॉल, मतलब नॉट को शो करने के लिए एन Apostrophe टी लगा सकते हैं। तो ये सब है कॉन्ट्रैक्शन। तो ऐसे ही they don't want to play, तो यहाँ पे नॉट को हम Apostrophe टी लगा देते हैं, they don't want to play.
और ऐसे ही और इसकी शॉर्ट फॉर्म्स हैं, ही वुड को शो करने के लिए ही, फिर apostrophe D, I have, I apostrophe V E, you are को शो करने के लिए ये कॉन्ट्रैक्शन इसकी फॉर्म है, आई वुड हैव की कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म ये है, I am not, I ain't, she will not, she won't, shall not को हम शैंट बोलते हैं, it is, it's and it has been, it's been. अब ये सब क्या है, कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म्स हैं। नेक्स्ट है punctuation mark Ellipsis, जिसमें थ्री डॉट्स होते हैं। तो Ellipsis का यूज़ किस लिए किया जाता है? The omission of a word, phrase, line और paragraph from a quoted passage. तो पैराग्राफ एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, इन सबको निकालने के लिए, मतलब इनको अगर ना भी लिखा जाए तो उसकी जगह हम ये Ellipsis यूज़ कर, कर सकते हैं, मतलब सो ऑन इसका मतलब होता है। For example, she said I like apples, oranges, bananas because they are all fruits. अब ये सेम स्टेटमेंट है इसलिए Quotation Marks में है, उससे पहले Comma यूज़ हो रखा है, ये भी आपको पता है। तो यहाँ पर अगर हम Ellipsis यूज़ करते हैं तो वो कहाँ पे करेंगे, देखिए यहाँ पे हमने एक स्टेटमेंट को ही आ, इसी, इसी स्टेटमेंट की ओमिशन कर दी है। तो she said I like apples, oranges and bananas, फिर उसके बाद ये थ्री डॉट्स लगाए, फिर Full Stop, then Quotation Mark. अब ऐसे ही we went to the town, shopped, ate lunch and arrived home after midnight. अब यहाँ पर we went to the town, then ellipsis and arrived home after midnight, मतलब शॉप्ड, एट लंच, तो इनको लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो इसका हमने ओमिशन कर दिया है। नेक्स्ट है मतलब निकाल दिया है, तो सो ऑन मतलब ये ये किया। तो I never thought she can do this. अब यहाँ पर I never thought के बाद हमने डॉट डॉट लगा, I never thought then dot dot dot, मतलब Ellipsis, मतलब जो किसी को पता भी होगा कि ये कर सकता है तो उसको लिखने की आ, मतलब ऐसे ज़रूरत नहीं होती, तो उस केस में हम Ellipsis मतलब डॉट्स का यूज़ करते हैं। ऐसे ही है Dash, जो एक लॉन्ग Hyphen की तरह होता है। तो Dash का हम यूज़ कहाँ करते हैं? To show range of years, time, dates या to denote sudden change of thought और टू ऐड एडिशनल इंफॉर्मेशन, या तो ईयर्स, टाइम या डेट्स को दिखाने के लिए, या फिर एकदम से आपकी थॉट चेंज हो जानी या फिर कोई अलग आइडिया डाल रहे हो तो उस केस में आप Dash यूज़ करोगे। अब जैसे 1980 रेंज हो गया ईयर्स की, 1980 ले अस्सी से लेके 1990 तक, तो ये रेंज हो गई। ऐसे ही 10 A M to 12 P M, twentieth August to twenty eighth September, and उसके बाद है my friend always goes with me to play in the playground but he don't help me in my class work. मतलब ये एकदम से सडन चेंज हो गया थॉट में, तो यहाँ पर भी हमने Hyphen लगा दिया।
अब उसके बाद है Shaurya will travel to Canada this week, his first trip abroad. अब यहाँ पर एडिशनल इंफॉर्मेशन दे दी है कि वह कनाडा नेक्स्ट वीक ट्रैवल करेगा और उसका यह पहला ट्रिप है अब्रॉड का। तो ये एडिशनल इंफॉर्मेशन हो गई, तो उस केस में भी Dash का यूज़ हो गया है। अब है Hyphen जो कि शॉर्ट होता है Dash से, तो उस केस में टू ज्वाइन वर्ड्स और वर्ड पार्ट्स, मतलब उनको ज्वाइन करने के लिए यूज़ करते हैं। जैसे 61, 22, ये क्या है, नंबर्स हैं, इनको ज्वाइन करने के लिए हम यूज़ करते हैं। और ऐसे ही नंबर्स 21 से 99 तक जितने भी हैं वहाँ पर हम Hyphen लगाते हैं। और जैसे अगर हम फ्रैक्शंस बताते हैं, जैसे 2/3, 1/4, उस केस में भी हम Hyphen यूज़ करते हैं फ्रैक्शंस के केस में। आप जैसे 7 year old, son in law, kid friendly, well known, ये हो गए 2 या more words that have been combined to be understood, कि ये दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स को कंबाइन करने के लिए यूज़ कर किए जाते हैं, जिससे कि एक मीनिंग बनता है। नेक्स्ट है Parentheses, जिसे हम राउंड Brackets भी कहते हैं। तो Parentheses जो punctuation Mark है वो किस लिए यूज़ करते हैं? Separates extra information from the rest of the sentence, जो कि सेंटेंस में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन को सेपरेट करता है। जैसे for example, yesterday I met my best friend Rohan in college. अब बेस्ट फ्रेंड तो लिखा है, लेकिन एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन डालने के लिए, मतलब उसका नाम लिखने के लिए हमने उसको Brackets में लिख दिया। ये है Parentheses. अब नेक्स्ट है he gave me a nice bonus. तो बोनस कितना है? 500 रुपीज़। तो ये ब्रैकेट में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन हो गई, तो इसको Brackets में लिख दिया। ऐसे ही Braces हैं, इसे हम कर्ली Brackets बोलते हैं। तो Braces का यूज़ करते हैं English लैंग्वेज में टू इंडिकेट चॉइसेस और प्रेफरेंस। अगर हम किसी डिफरेंट आइटम्स में से किसी एक की चॉइस करते हैं, उस केस में हम Braces का यूज़ करते हैं या फिर प्रेफरेंस के लिए। For example select one item, आप डिफरेंट आइटम्स दे दी हैं, उनको हम कर्ली Brackets में लिखेंगे क्योंकि हमने एक आइटम सिलेक्ट करनी है, तो ये प्रेफरेंस या फिर चॉइस हो गई। And wait for your turn. Next है Brackets, जो कि रेक्टेंगल में होती हैं, जिसे हम स्क्वायर Brackets भी कहते हैं, और इसका हम यूज़ करते हैं by the editor to indicate extra information, मतलब एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन को इंडिकेट करने के लिए, लेकिन एडिटर यूज़ करते हैं।
और brackets are used exclusively within quoted material, तो कोटेड मटेरियल के अंदर यूज़ की जाती है। और Brackets are far less common than Parentheses, लेकिन ये बहुत ही लेस कॉमन होती है, बहुत कम यूज़ की जाती है। जैसे he shook hands with his son Ali, right. तो ये यहाँ पर हिज सन जो है ये Brackets में हमने लिख दिया है, जो कि एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है। और ऐसे ही this book states that when climbing it, it is very important to be careful. Climbing it मतलब ट्री, तो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। It is very important to be careful. तो कोई बुक है जो स्टेट कर रही है, मतलब ये ज़्यादातर जो यूज़ करते हैं वो एडिटर यूज़ करते हैं। अब है slash, जो कि punctuation Mark है और इसका जो सिंबल है वो इस तरह से है। और slash का हम यूज़ करते हैं to separate the day, month and year. अगर तीनों एक साथ लिखे जाते हैं तो उनको सेपरेट करने के लिए यूज़ करते हैं। और slash का मतलब होता है और। तो the date today is twenty six second two thousand twenty one, तो यहाँ पर ये सेपरेट किए गए हैं slash से। Please explain to the students when he she arrives. He और शी मतलब या, ठीक है, मेल या female. So this is all about the punctuation marks. अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। And thank you so much for watching this video. Thank you.